रत्यांगना सुधाचंद्रन जीवन के किसी भी क्षेत्र में शिखर तक पहुँचने के लिए दृड इच्छा शक्ती और कठन परिश्रम के आवशक्ता पड़ती है कई लोग ऐसे भी हुए हैं जिन्होंने शारीरिक अक्षमता के बावजूद संघर्ष किया है और लक्ष प्राप्त किया है ऐसा ही एक नाम है सुधा चंद्रन पैर खराब होने के बावजूद वो चोटी के नृत्यांगना बने है सुधा चंद्रन की माता श्रीमती थंगम एवं पिता श्री के डी चंद्रन की हार्थिक इच्छा थी कि उनकी पुत्री राष्ट्रिय ख्याती की नृत्यांगना बने इसलिए मुंबई के प्रसिद्ध नृत्यविद्याले कला सदन में प्रवेश के लिए पहुँचे पहले पहल तो नृत्यविद्याले के शिक्षकों ने इतनी छोटी उम्र की बच्ची के दाखले में हिच-किचाहट महसूस की बच्चे आपका नाम क्या है मेरा नाम मेरा नाम सुधा है सुधा वा वा बहुत सुंदर नाम है अच्छा सुधा आपकी उम्र क्या है मैं पूरे पांच साल की हूँ अरे बाप अरे इतनी बड़ी हां मुझसे भी बड़ी है सुधा आपको पता है, मैं बहुत अच्छा नृत्य भी करती हूँ अरी वाँ, ये तो बहुत अच्छी बात है अच्छा शीशे के सामने खड़े होके कभी नृत्य किया है हाँ, वो तो मैं हर जगा करती हूँ शीशे के सामने, गार्डन में, स्कूल में टीचर नहीं करने देती हूँ कोई बात नहीं, अब हम तुम्हें यहां नृत्य करने देंगे और तुम्हें नृत्य की शिक्षा भी देंगे ठीक है, सिस्टर इसका एड्मिशन कर लो सुधा, पिटे कल से आप यहां नृत्य सीखने के लिए आएगे ठीक है, सेच? हाँ सुधा की प्रतिभा देखकर सुप्रसिद्ध नृत्य शिक्षक श्री केस रामस्वामी भागवतार ने उसे शिश्या के रूप में स्विकार कर लिया और सुधा, उनसे नियमित प्रशिक्षन प्राप्त करने लगी जल्द ही सुधा के नृत्य कारिक्रम विद्याले के आयोजनों में होने लगे मृत्य के साथ साथ अध्ययन में भी सुधा ने अपनी प्रधिभा दिखाई लेकिन सुधा के स्वपनों की इंध्रधनुशी दुनिया में एक आएक दो मई 1981 को अंधेर अचा गया मेरी टांग ये मेरी टांग को क्या हो गया पहुत दर धो रहा है उनकी बस दुरखटना ग्रस्त हो गई इस दुरखटना में सुधा के बाएं पाउं की इड़ी तूट गई और दायां पाउं बुरी तरह सखमी हो गया प्लास्टर लगने पर बायां पाउं तो ठीक हो गया किन्तु दाएं टांग में गैंगरीन यानि एक प्रकार का कैंसर हो गया ऐसे में डॉक्टरों के पास सुधा की दाएं टांग काट देने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था अन्ततहा दुरघटना के एक महीने बाद सुधा की दाएं टांग घुटने के साढ़े साथ इंच नीचे से काट दी गई एक टांग का कट जाना संभवतह किसी भी नृत्यांगना के जीवन का अन्त ही होता सुधा के साथ भी यही हुआ अब तो पैर में इतनी चोट लग गई है कि मैं नाच तो सकती ही नहीं बढ़ाई पर ही ध्यान देना होगा यही ठीक है वैं अपनी बढ़ाई ही पूरी कर लेती हूं कुछ समझ नहीं आ रहा अब बढ़ाई में मन भी नहीं लग रहा क्या करूं क्या मैं दुबारा नाच सकूंगी छोड़ो इससा बाते मैं अपनी पढ़ाई पर ही ध्यान देती हूं सब फिजूल है नहीं पर मैं नहते को कैसे भूल सकती हूं सुधा ने लकड़ी के गुटके के पाउं और बैसाखियों के सहारे चलना शुरू कर दिया और मुंबाई आकर वो पुनहा अपनी पढ़ाई में जुट गई इसी पीच सुधा ने मैकसेसे पुरसकार विजेता सुप्रसिद्ध कृत्रिम अंगविशे शग्य डॉक्टर पीसी सेठी के बारे में सुना बुजैपूर गई और डॉक्टर सेठी से मिली ये पैर थोड़ा सा उठा बस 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 जादा नहीं बस ये स्टूल के ओपर अपना पैर रखो मुझे एग्जामिन करना बस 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 दाट सेट गुट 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 वरी गुट डॉक्टर साब मेरा पैर ठीक तो हो जाएगा ना पहले एग्जामिन तो करने दो अच्छा ये एडी थोड़ा से दर करो हाँ बिल्कुल तुम बिल्कुल पहले की तरह सामाने धन से चल सकोगी सुझा पर क्या मैं नाच सकूंगी चलने की नाचने की फिकर है तुमें जी हाँ बई क्यों नहीं प्रियास करो तो सब कुछ संबाव है डॉक्टर सेथी ने सुधा के लिए एक विशेश प्रकार की टांग बनाई जो अल्यूमिनियम की थी और इसमें ऐसी व्यवस्था थी कि वो टांग को आसानी से घुमा सकती थी सुधा एक नए विश्वास के साथ मुंबई लोटी और उसने मृत्य का अभ्यास शुरू करना चाहा किन्तो इस प्रियास में कटी हुई टांग से खोन निकलने लगा कोई भी सामानने विक्ति इस तरह की घटना के बाद दुबारा नाजने की हिम्मद कतई नहीं करता किन्तु सुधा साधारण मुट्टी की नहीं बनी थी मैं कमजोर नहीं हो सकती नहीं हो सकती मैं मृत्य कर सकती हूँ जल्दी ही उसने अपने निराशा पर काबू प्राप्त किया और अपने नृत्य प्रशिक्षक को साथ लेकर डॉक्टर सेथी से पुनह मिली थोड़ा सा मूव थो पर पैर को दर्द हो रहे हैं यहां पर अच्छा मैं यहां पर प्रेस कर रहा हूँ होता है होता है कितना बस बस समझ गया मैं समझ गया तो समझ से यह है डंप साथ आपने तो कहा था कि मैं चलने लगूँगी नाचने लगूँगी मैंने कहा था और मैं अब भी यही कह रहा हूँ एक मिनुट रुखो सुधा यह देखो मृत्य की तुमारी विशेश जरूरतों को ध्यान में रखते हुए यह मैंने यह देखो तो एक विशेश तांग बन वाई है तुमारे लिए देखो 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 तुमी उसे पैनो इसे 1 मिनट के लिए पैनो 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 ने पैनो अची तरह से पैनो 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 अच्छी तरह से पैनो used strap करो बज़ भन स् barbar κ Rub HR pub मैं मैं bulip Sumon अब ज़रा खड़ी होज़ा, इसकी बड़ी होज़ा अब देखो सुदा, एक बात तुम्हें मैं बहुत साफ कहा देना चाहता हूँ जो कुछ मैं कर सकता था, मैंने कर दिया है और अब तुम्हारी बारी है सुधा ने पुनाहा नृत्य का भ्यास प्रारम भगिया शुरुवात बहुत अच्छी नहीं रही कटे हुए पाउं के ठोट से खोन रिसने लगा किन्तु सुधा ने कड़ा अभ्यास जारी रखा 28 चनवरी 1984 को मुंबई के साउथ इंडिया वेलफेर सोसाइटी के हॉल में एक अन्य नृत्यांगना प्रीती के साथ सुधा ने दोबारा मृत्य के सार्वजनिक प्रदर्शन का आमंत्र स्विकार कर लिया ये दिन सुधा की जिन्दगी का संभवता सबसे कठिन दिन था उस दिन से भी ज्यादा जब उसका पाउं काट दिया गया था सुधा का ये प्रदर्शन बेहत सफल रहा चहेतों ने उसे देखते देखते बल्कों पर उठा लिया और वो रातों रात एक एतिहासिक महत्व की व्यक्तत्व हो गई उनकी अद्भुट जीवन यात्रा से प्रभावित होकर तेलगू के फिल्मकार ने उनकी जिन्दगी को आधार बना कर एक कहानी लिखवाई और मयूरी नाम से तिलगू में एक फिल्म बनाई अपने पात्र को सुधा ने स्वाइम परदे पर जीवन्त कर दिया फिल्म को अद्भुट सफलता मिली और इस फिल्म में अभिनाई के लिए सुधा को भारत के 33 वे राष्ट्रिय फिल्म जमाहरों में विशेश पुरसकार प्रदान किया गया मयूरी की सफलता को देखते हुए इसके निर्माता ने ये फिल्म हिंदी में भी नाचे मयूरी के नाम से प्रदर्शित की और सुधा ने पूरे भारत को अपनी प्रतिभा का मुरीद कर दिया आज सुधा एक व्यस्त नुत्यांगना ही नहीं फिल्म कलाकार भी हैं सुधा को उनके असामान्ने साहस और श्रेश्ट उपलब्धियों के लिए कई पुरसकार भी प्राप्त हो चुके हैं अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम भन्यंकन बटी लाइंग बिंग्डो और शानु मुक्सील अभार अजी थोरो निर्देशन निर्मान तथा ध्वनी संपादन विमलेश चौधरी और तस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.D. नाइदिल्ली भारत अभी ये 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 कारिक्रमान विमलेश